Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस कंपैरिजन video में आपको बताऊंगा कि Two-Wheelers में दिया जाने वाला Single Channel ABS और Dual Channel ABS क्या होता है, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है और इन दोनों में से कौन सा बेहतर है। तो इस video को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि ABS क्या होता है। देखिए, फुल फॉर्म हो गया Anti Lock Braking System और सिचुएशन कुछ इस तरह से है कि जब आप अपने Bike या Scooter को 40, 50, 60 या उससे ज़्यादा स्पीड में भी चला रहे होते हो और अचानक किसी वजह से भी या तो सामने वाली गाड़ी ने Brake लगा दिया या सामने कोई जानवर आ गया, कोई इंसान ही आ गया या कोई बहुत बड़ा गड्ढा आ गया या इस तरह का कोई भी सिचुएशन हो, तो इस टाइम पे जब आप अपने Bike या फिर Scooter में अचानक से इमरजेंसी सिचुएशन में पैनिक ब्रेकिंग करते हो तो उस टाइम पे आप एग्रेसिवली अपना जो Brake लीवर है उसे दबाते हो और इस टाइम पे ये होता है कि आपके Two-Wheeler का जो व्हील है, जो चक्का है, वो लॉक हो जाता है और उस वजह से जो चक्का है वो स्किड करने लगता है, स्लिप करने लगता है, यानी कि फिसलने लगता है रोड के ऊपर में। और अगर इस हाई स्पीड में चक्का का स्किडिंग हो तो उस वजह से सामने वाली चीज से आपका जो क्रैश है, जो एक्सीडेंट है, उसका चांस बढ़ जाता है। लेकिन ये जो ABS system है वो इस जो हमारा व्हील को लॉक होने से रोकता है किसी भी सिचुएशन में, चाहे आप हाई स्पीड में हो, चाहे आप एग्रेसिवली Brake लगा रहे हो तब भी। और इस तरह से राइडर का अपने व्हीकल के ऊपर में कंट्रोल अच्छा रहता है और ये क्रैश और एक्सीडेंट होने से बचाता है ABS. अब आप मुझसे ये सवाल पूछोगे कि ABS व्हील को लॉक होने से कैसे रोकता है। आइए मैं आपको इसके बारे में बताता हूं। देखिए, बेसिकली जो ABS system है उसका चार मेन कंपोनेंट्स होते हैं। पहला हो गया ABS हाइड्रोलिक कंट्रोल यूनिट, कई बार इसे ECU यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट भी कहा जाता है और ज्यादातर ये आपको सीट के नीचे देखने को मिल जाएगा। दूसरा हो गया व्हील स्पीड सेंसर जो कि व्हील में लगा हुआ होता है। इसके बाद जो तीसरा हो गया वो हो गया पंप, और पंप के साथ ही लगा हुआ होता है सोलेनॉइड वाल्व। अब फ्रेंड्स, जब कभी जो हमारा Bike या Scooter जिसमें कि ABS system दिया गया है उन गाड़ियों में जब राइडर अचानक से पैनिक सिचुएशन में Brake लगाता है तो उस टाइम पे जो व्हील में लगा हुआ व्हील स्पीड सेंसर है वो इस चीज को जज करता है कि चूंकि अभी जो व्हील का रोटेशन वो ज्यादा था और वो एकदम से कम हो रहा है, तो उस टाइम पे ये डेटा है जो वो व्हील स्पीड सेंसर वो तुरंत भेजता है ECU को, और ECU उसके बाद ये काम करता है कि जो पंप है जो कि हाइड्रोलिक प्रेशर, जो हाइड्रोलिक ऑयल है उसे आगे की तरफ पंप कर रहा है, और वाल्व जिससे कि वो हाइड्रोलिक ऑयल आगे निकल रहा है जो Brake को अप्लाई करने के लिए, तो यहां पे पंप और वाल्व दोनों एकदम से एक्शन में आ जाते हैं। सबसे पहले जो वाल्व है वो क्या करता है कि जो प्रेशर जा रहा है तो वाल्व बंद होता है, प्रेशर जो है वो रिलीज हो जाता है। जैसे ही प्रेशर रिलीज होता है तो राइडर का अपने Bike या Scooter के ऊपर में एकदम से कंट्रोल बन जाता है। दूसरी तरफ तुरंत उसी वक्त जो पंप है वो फिर से प्रेशर को बढ़ाता है ताकि Brake भी लगे।
राइडर का कंट्रोल तो होना चाहिए, लेकिन ABS यानी कि Brake भी लगना चाहिए। अब ये काम लगातार चलते रहता है, पंप प्रेशर बढ़ाते रहता है, तुरंत वाल्व क्या करता है, प्रेशर रिलीज करता है, फिर पंप प्रेशर बढ़ाएगा, फिर जो हमारा वाल्व है वो प्रेशर रिलीज करेगा, और ये सब कुछ एक सेकंड में सैकड़ों बार होता है, मोर देन 100 टाइम्स इस ABS सिस्टम में। और इस वजह से ये हो जाता है कि पहली बात तो इस पैनिक सिचुएशन में भी व्हील लॉक नहीं होता है। दूसरा, चूंकि जो प्रेशर है, हाइड्रोलिक प्रेशर, वो बढ़ रहा घट रहा बढ़ रहा घट रहा, इस वजह से जो हमारा जो राइडर है उसका अपने गाड़ी के ऊपर में कंट्रोल भी रख, रख पाता है वो। और इस ब्रेकिंग में भी राइडर चाहे तो अपना जो Two-Wheeler है उसे स्टीयर भी कर पाता है। और ये सब कुछ फायदा हो जाता है ABS सिस्टम के वजह से। फ्रेंड्स, बहुत ही कमाल की टेक्नोलॉजी है और इसके ऊपर में एक डिटेल video भी बनाया जा सकता है। अगर आप लोगों को डिटेल video चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, मैं ABS के ऊपर में अलग से video आप लोग के लिए अपलोड कर दूंगा। चलिए अब बात करते हैं Single Channel ABS की और Dual Channel ABS की। देखिए, जिन Two-Wheelers में Single Channel ABS दिया जाता है उन Two-Wheelers का जो फ्रंट व्हील होता है, जो आगे का चक्का होता है, जस्ट उसी व्हील में ये जो ABS सिस्टम है वो काम करता है, पीछे के चक्के में काम नहीं करता है, इसलिए इसे हम लोग Single Channel ABS कहते हैं। वहीं दूसरी तरफ जो Dual Channel ABS है तो उन Two-Wheelers का जो फ्रंट व्हील है और जो रियर का व्हील है, आगे का चक्का पीछे का चक्का, उन दोनों चक्कों में ये जो ABS सिस्टम है वो काम करता है। तो ये तो हो गया बेसिक डिफरेंस। अब इसके फायदे और नुकसान की बात करते हैं। फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले हम लोग Single Channel ABS की अगर बात करें तो जब कभी इमरजेंसी सिचुएशन होता है तो आपने भी गौर किया होगा, शायद आपने किया भी होगा कि बहुत से लोग क्या करते हैं कि आगे का जो Brake है और जो पीछे का Brake है वो दोनों एक साथ दबाते हैं। जाहिर सा बात है, पैनिक सिचुएशन है तो सब कुछ ऐसा ही करते हैं सबको। अब इस टाइम पे क्या होता है कि चूंकि Single Channel ABS है तो फ्रंट व्हील तो लॉक नहीं होता है, लेकिन चांस ये होता है कि जब आप एग्रेसिवली पीछे का भी Brake लगाते हो तो चांस है कि जो पीछे का व्हील है वो लॉक हो सकता है। और इस तरह के Two-Wheelers में अगर बहुत ज़्यादा हाई स्पीड आप चल रहे हो तो जो पीछे का चक्का है वो स्किड करने लगता है और राइडर का अपनी जो गाड़ी है उसके ऊपर में कंट्रोल है वो छूटने लगता है। तो ये एक प्रॉब्लम आ जाता है Single Channel ABS के साथ में। लेकिन Dual Channel ABS में ये प्रॉब्लम नहीं आता है। आप भले ही बहुत ज़्यादा हाई स्पीड में रहो, भले ही जो स्टॉपिंग डिस्टेंस है वो बहुत ही कम हो, आप दोनों Brake के साथ अप्लाई करोगे तो दोनों का दोनों व्हील लॉक नहीं होता है, स्किड नहीं होता है, राइडर का जो कंफर्टेबल आप वो उसे हैंडल कर पाता है उस सिचुएशन को। ये एक फ़ायदा हो जाता है। एक और फ़ायदा ये हो जाता है Dual Channel ABS से कि जो स्टॉपिंग डिस्टेंस है वो Single Channel ABS के मुकाबले बहुत ही कम हो जाता है। ठीक है, जितना दूरी में जो Single Channel ABS वाला Two-Wheeler रुकेगा उससे पहले ही डुअल चैनल वाला ABS वाला जो हमारा Two-Wheeler है वो आसानी से रुक जाता है।
फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं एक पॉइंट क्लियर करना चाहूँगा। ऐसा बिल्कुल नहीं कि जो Single Channel ABS सिस्टम है वो ख़राब है, ये बहुत ही बेहतर है और इससे 99% केसेस में बहुत ही बेहतर ब्रेकिंग देखने को मिल जाता है। खास करके अगर जो इंजन की कैपेसिटी है वो 250 सीसी के आसपास है और जो हमारा Two-Wheelers उसका वेट कम हो तो बहुत ही बेहतर तरीके से ये काम करता है। और सिर्फ अगर स्लिपरी रोड हो और हाई स्पीड में हो तो ही चांस हो जाता है कि Single Channel ABS होते हुए भी स्लिप होने का, स्किड होने का। लेकिन जो ज़्यादा सीसी की गाड़ियाँ है, जो ज़्यादा भारी गाड़ियां हैं, वहां पे अगर Dual Channel ABS दिया गया है तो उससे क्या होता है कि हाई स्पीड में भी बेहतर कंट्रोल मिल जाता है और स्किडिंग का प्रॉब्लम नहीं आता है। मैं आपको यहाँ पे ये भी क्लियर कर दूं कि अगर आप एक Bike खरीदने वाले हो सेम सीसी का, तो आप देखोगे कि जो Single Channel ABS है उसका प्राइस थोड़ा कम होता है और डुअल चैनल वाले का करीब करीब आप मान लो आठ हज़ार से लेकर दस हज़ार रुपये तक प्राइस ज़्यादा होता है। तो I am sure इस video में मैंने आपको जो Single Channel ABS और Dual Channel ABS के बीच डिफरेंस बताया है, इससे आपको अपने लिए सही Bike चुनने में मदद मिलेगी। वैसे सिर्फ ABS से Bike को चुनना सही नहीं होता है, इसके अलावा भी बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो कि मैंने पिछले वीडियोस में आपको बताया है कि Two-Wheelers में यूज होने वाली अलग अलग टेक्नोलॉजीज का क्या मतलब है, किस टेक्नोलॉजी का क्या फायदा है, ट्यूब टायर और ट्यूबलेस टायर में कौन बेहतर है, ALLOY WHEEL और SPOKE WHEEL में कौन बेहतर है, कार्बोरेटर और फ्यूल इंजेक्टर में कौन बेहतर है, DISC BR और ड्रम Brake में कौन बेहतर है, मोनो शॉकर और डुअल शॉकर में कौन बेहतर है, DRY CLUTCH और WET CLUTCH में कौन बेहतर है, ड्राई बैटरी और वेट बैटरी में कौन सी बैटरी बेहतर है, यूएसडी फॉर्क और टेलीस्कोपिक फॉर्क में कौन बेहतर है, Motorcycle और Scooter में से आपको कौन सी खरीदनी चाहिए, हल्का Bike और भारी Bike इनमें क्या डिफरेंस है और इनमें कौन बेहतर है। सारे ही वीडियोस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सबका लिंक मैं इस video के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आपको Two-Wheeler से रिलेटेड अगर कोई भी इस तरह की टेक्नोलॉजी के बारे में या किसी भी पॉइंट के ऊपर में कोई video चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। उम्मीद करता हूं कि इस video में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। video अच्छा लगा हो तो video को लाइक और शेयर जरूर कर दे। video के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते अगले video में। Thanks for watching this video. Good bye.